इसराइल और हमास युद ने पूरे मिडल इस्ट को जंगी मैदान में तब्दील कर दिया है। उतरी इसराइल में हिजबुला अपने हमलों से कहर पर पाँ है। हिजबुला के रॉकेट ड्रोन और मिसाइल हमलों से इसराइली सहने बलों को समखलने का मौका भी नहीं मिल रहा है। वहीं दूसरी तरफ हमास के लड़ाके फिलिस्तीनी प्रतिरोधी समू एक जुठो कर इस्राइली वलो को छका रहे हैं। फिलिस्तीनी प्रतिरोध ने गाजा पट्टी में इस्राइली कबजे वाले सेना के खिलाफ लड़ाई और घात लगा कर हमले करना जारी रखा है। मौजुदा समय में गाजा से लगा अल्शुजया आईडियफ और फिलिस्तीनी लड़ाकों के लिए युद्ध का मैदान बना हुआ है। अल्कुट्स ब्रिगेट का लगातार वार इस्राइली बलोग पर तीसरे दिन भी जारी है। अल्मयादीन के एक रिपोर्ट के मुताबिक फिलिस्तीनी प्रतिरोध अल्शुजया पडोस में कबजे वाले सेना को खात लगा कर हमला कर रहे है। यहाँ दोनों बलों के बीच वे एक बड़ी लड़ाई चल रही है। और इसी कड़ी में फिलिस्तीनी प्रतिरोधी सैनी यूनिट अल्कुट्स ब्रिगेड ने बताया कि हमारे लड़ाकों ने अल्शुजया में इस्राइली कबजे वाले कमांड सेंटर के साथ साथ इस्राइली सैनीकों के समूहों और सैन्ने वाहनों को मोल्टरार के गोले से निशाना बनाया इसके साथ ही अल्कुट्स ब्रिगेड ने अल्शुजया में इस्राइली बक्तरबन सैन्ने वाहनों पर टेंडम रॉकेट प्रोपेल्ड ग्रेनिट दागा जिससे उसमें आग लग गई और इसके चालक दल के सदस्य बुरी तरह से जखमी हो गए अल्कुट्स ब्रिगेड ने बताया कि इन जखमी सैनिकों को बचाने के लिए इस्राइली हेलिकॉप्टर हमले वाली जगह पर उत्रा और जवानों को रेस्क्यू किया और एक इस्राइली मीडिया के एक रिपोर्ट के मुताबिक सैन हेलिकॉप्टर ने अल्सुजया में ग कबजे वाले इलाके में जंग लड़ी जिसमें IDF के जवान घायल हुए। साथ ही अल्कसम ब्रिगेड ने गाजा शहर के पूर्व में अल्सुजया में बगदाद स्ट्रीट पर इस्राइली सैनिकों और सैन्य वाहनों के ग्रूप पर मोर्टरार गोले भी दागे। इसी तरह अल्मुजाहदीन ब्रिगेड ने बताया कि उसके प्रतिरोधी सिनानियों ने एक इसराइली टैंक को एंटी आर्मर विस्फोटक से निशाना बनाया जो की टैंक और उसके चालक दल पर सीधे जागिरे। इसके लावा नेशनल रेजिस्टेंस ब्रिगेड शहीद उमर उलकासिम फोर्सेज ने कहा कि उसके लड़ाकों ने ट्यूनीश याई कब्रिस्तान में पश्चिमी इसराइली कबजे वाले बनों पर मोर्टरार गोले और कम दूरी के रॉकेट वाले हत्यारों से निशाना ब झाले ह सकते हैं